आपको प्रोडेक्ट दिखा रही हूं यह स्क्रब है बायोटिक कमपनी का और यह स्क्रब मैंने करीब यूज किया हुआ छह साथ आठ मैंने से यूज कर रही हूं आप देखी रहे हूंगे कि काफी खाली हो चुका है और इसको मैं इसलिए दिखा रही हूं क्योंकि मेरी ड्राइ स्किन है और विंटर में तो बहुत जाड़ा ड्राइ हो जाती है तो मैं कोई ऐसा इसक्रब डूंड रही थी जो मेरी स्किन को सॉफ्ट रखे बहुत ड्राइनस ना हो यह यूज करने के बाद इससे मुझे फायदा हुआ है मैंने सुचा कि आप लोगों अलाइन नायक का से लिया था उनका उपर चल रहा था उससों में बायोटिक के काफी सारे सामान लिये वह मैं 1-1 आपको रिवीव में दिखा दूंगी पहले तो यह मैं इसक्रब को दिखा रही हूं क्योंकि एक ही वीडियो में वीडियो काफी लंबा हो जाता है जो मुझे अधिया देखने में दूसरे को कैसे आएगा लंबा वीडियो तो आपको भी नहीं आएगा इसलिए इस वाले वीडियो में तो मैं इसी को इसक्रब को दिखा रहे है क्योंकि इसका एफेक्ट मुझे काफी अच्छा रहा है इसलिए यह दिखिए फैंसब पंड़ने में आह और यह उसक्राम से यूज कर सकते हैं और यह इसकी एकसपारी एकसपारी इसकी एप से अधिया है चाहिए फार्स के जुए इसकी सोफ लाइफ यह से यह से इसका यह एटेम गत्र एक्टीन ता है काफी सारी इंग्रेडियंट्स हैं कुछ जो आपको दिखी रहे हुंगे मुझे इस टाफेक्ट अच्छा है मैं बरबर यही बोल रही हूं इसलिए मैं आपको दिखा रही हूं और यह तो फिरा हरे की स्किन पर डिपेंड करता है इसको क्या चीज सूख कर रही क्या नहीं है मेरा अपना खुद का एक्सपीरिंस थीक तर अबने भी आपके साथ शेयर किया तो फिर आगर आप चाहें तो यूज कर सकते हैं मैं तो इसको काफी टाम से यूज कर रही हूं देखे कितनी खाली भी हो गई है रोज तो नहीं करती हूं क्योंकि ड्राय स्किन है और प्रॉब्लम भी हो सकती है वीक में एक या दो बार यूज करती हूं मैक्सिमम से जाधा नहीं स्मूथ रहती है स्किन मॉर्निंग में यूज करती हूं सब पंडे माई रहागा फ्रण इसकी पैकिंग अच्छी थी आहां रेट मैं आपको बता देती हूं एक सेकंड फॉर्टी एट राउंड था ये मुझे थोड़ा सेल में लिया था तो थोड़ा कम में मिल गया था इसी रेजिमें आता राउंड है और पूरे 8-9 मेने चला थो काफी अच्छा रहा मेरे लिए तो मैं इसको आपको यूज करके दिखा देती है वैसे इस क्रव यूज करना हम सबको पता ही होता है पर दिखा देती हूं मैं इसको थोड़ा सा टेक्स्च्चर भी आपको दिख जाएगा इसके पिंगर्स करना है थोड़े देर यूज करने के जैंटली हलके हलके से यूज करने के बाद इसको वाश कर लेंगे खाता